नमस्कार जैहन दोस्तों आशा करते हैं आप सब ठीक हैं शुक्रिया मेरे साथ दुबारा जूरने के लिए इस YouTube चैनल पर बहुत दिनों से मैं आपके सामने को वीडियो पेश नहीं कर सका क्योंकि Asia Cup की शुरू होने के बाद से दिन के चार लाइव शोज कर रहा था और एक व के बारे में आपको बताना बनता है क्योंकि इस खबर की जो काफी सारों से बैक शोरी है उसी की बेसिस पर आप में से बहुत वीवर्स मुझे जानते होंगे और मेरे साथ इसी चैनल पर भी जुड़े हैं और दोस्तों वो है फेकिट इंडिया तो आज के वीडियो से मैं आ उस पे पिछले एक महीने से ब्रेक लगा दिया गया था मैं बात कर रहा हूं आप में से बहुत सातियों का चहीता यूट्यूब चैनल फेकिट इंडिया जो पहले टाइम्स अप इंडिया उसके बार नव भारत टाइम्स का हिस्सा बना और जिस पर मैं टिंकु जिया और र अगवार नव भारत टाइम्स छोड़ कर गए और जिस समय वो कंपनी से निकले तो निरज भाई ने मुझसे कहा था कि देखो अब शो कुछ टाइम तक शायद बंदी रहेगा या फिर हो सके दुबारा शुरू ही ना हो अब जायर से बात है कि यह सुनकर अच्छा था नही ने छोड़ने के बाद भी ऐस फ्रीलांसर इस शोड़ पर आता था और फिर लॉक्टाउन के बाद से हर गुर्यवार को नौइड़ा फिल्म सिरी जाना टाइम्स इंटरने लिमिटेट के दफ्तर में निरज और बाकी सात्यों के साथ एपिसोड शूट करना इससे मुझे ब बाल आया कि जेमी भाई प्लीज आप दुबारा जुड़िया हमारे साथ एस टिंको जिया एन रिंको जिया और मैंने नवीन जी से कहा भी कि सर मैं तो तयार हूँ मगर क्योंके फिलहाल अपने डेली क्रिकेट शोज में काफी बिजी हूँ और फिर अगले तीन हफतों के अ क्रिबन बारा से फंदा दिन तक बिजी रहूंगा तो सर मैं चाहता हूँ कि डिसेंबर पांच के बाद से मैं दुबारा फिर इंडिया के साथ चुरू अपना स्केचुर देगा अब से लेकर डिसेंबर तक मेरे पास शायद शायद एक या दो दिन होंगे जब मैं दफ्तर मैं नीरज भाई कर शुकर यादा करना चाहूंगा कि जब हम दोनों टाइमस अब इंडिया में कॉलीक्स थे तो उन्होंने मुझे अप्रोच किया टिंकु जिया किरदार निवाली कि और उस समय बाद उनके बड़ी बुआ के छोटे लड़के लिंकु जिया उसके बाद उ ऐसा एक हफ़ता नहीं गया दोस्तों जब से मैं फिक इडिया का हिस्सा बना जब हमारे वीडियोस पे दिल को छू लेने वाले कॉमेंट्स नहीं आए सब्जेक्ट बदलते गए किरदार आए डए वीडियोस पर व्यूज उपर नीचे रहे परंतु व्यूवर्स का अप्रिशियेशन कभी ने बदला इतने गुनाम अंजान लोगों के कॉमेंट्स पढ़कर टिंकु जिया रिंकु जिया को लेकर शो के मटिरियल को लेकर निरज की राइटिंग को लेकर बाकी किरदारों के बारे में इस पूरे सफर में ये बात, यही कॉमेंट्स, यही प्यार मेरे लिए सबसे ज्यादा माइने रखता है ऐसे कॉमेंट पढ़कर ही मुझे एसास हुआ कि फेक इट इंडिया की टीम जो भी करती आई है जितनी बार मुझे घर से बार लोगों ने रोकर पुछा सर्फ आपका वो टिंकु जिया वाला शू सबर दस्त है जाहे सेसाइटी के गार्डन में या नजदी की मार्केट में क्रिकट के मैदान पर, मॉल्स में, मेट्रोज में, एरपोर्ट्स में, हावाई जाज के अंदर कैफेज में, रेस्टराउन्स में, किसी की शादी पे भी, बहुत बहुत अच्छा लगा मुझे और मैं अभारी हूँ नीरज का फॉर राइटिंग इस टू केरिकर्स, इंकु एंरिकु और दोस्तों आपको बता दू कि इसी शो के कुछ एपिसोर्स देखकर, मुझे एक्टिंग के दुनिया में, कुछ मौके मिलें, जैसे के मेरी पहली वेब सीरीज अफसोस, जो साल 2020 में, एमाज़ान प्राइम वीडियो पे आई, और कुछ छोटे मोटे एक सीट के रोल्स, कुछ और प्रॉजेक्स के अदु So, once more, thank you, thank you to everyone who has watched FakeItIndia, who supported FakeItIndia, who subscribed to FakeItIndia, और मेरे आपसे लिए तरखास्त है, कि आप चैनल से जुड़े रहे हैं, FakeItIndia से जुड़े रहे हैं, क्योंकि नवीन जी और टीम हर अफते, आपके सामने एपिसोर्स पेश करने की कोशिश करें तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं आपसे बहुत जल्द खयार रखें, जैए